आप हेलो दोस्तों, मैं हूं कृतिका मित्तल। इस वीडियो में हम लोगों ने कोशिश की है कि GATE को लेकर जो भी आप लोगों के क्वेश्चंस रहते हैं, जनरली हम लोग देखते हैं कमेंट्स में, कब शुरू करें, कैसे शुरू करें, कौन सा सब्जेक्ट पढ़ें, कौन सा सब्जेक्ट छोड़ दें, अगर एक साल पहले शुरू कर रहे हैं तो कैसे करें, फाइनल ईयर में है तो अभी सही टाइम है कि ड्रॉप करके प्रिपेयर करें। तो हमने कोशिश की है एक वीडियो बनाकर ये सारी क्वेरीज़ आपकी आंसर करने की। फिर भी अगर कुछ आपको मिसिंग लगता है तो आप कमेंट्स में हमें बता सकते हैं। वो सारे क्वेश्चंस के आंसर हम लोग कोशिश करेंगे कि जल्द से जल्द आपको प्रोवाइड कर सकें। तो इस वीडियो में बेसिकली हम लोगों ने कुछ स्ट्रैटेजीज़ कवर की हैं जिससे आप मिनिमम टाइम में, जितना भी आपके पास अवेलेबल टाइम है उसमें एफिशिएंटली GATE को क्रैक कर सकते हैं। जितनी भी आपकी एफिशिएंसी है उसका 100% जस्ट दीजिए और बाकी ये जो हमने इस लेक्चर में दिया है इसको फॉलो कीजिए। तो पहले हम थोड़ा सा देखते हैं GATE के बारे में, GATE क्या है, क्या होता है इस एग्ज़ाम में, इसमें क्या पूछ रहे हैं, क्या स्ट्रैटेजी, क्या एग्ज़ाम का पैटर्न है। उसके बाद हम लोग थोड़ी सी electronics के बारे में बात करेंगे, electronics में कैसे आप प्रिपेयर कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, ये सब हम बात करेंगे। तो देखते हैं GATE के बारे में पहले देखेंगे हम लोग। तो GATE के लिए ऐसा है कि ये बीटेक स्टूडेंट्स के लिए और भी कुछ अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज़ के लिए एक नेशनल लेवल का एग्ज़ाम है, नेशनल लेवल एग्ज़ाम जो कि ऑल इंडिया लेवल पे होता है। कंडक्ट कराता है इसको IISc और जो हमारे 7 IITs हैं जो कि हैं दिल्ली, बॉम्बे, गुवाहाटी, कानपुर, खड़गपुर, मद्रास और रुड़की। इनमें से कोई ना कोई एक इंस्टीट्यूट इस एग्ज़ाम को हर साल कंडक्ट कराता है, मोस्टली इन जनवरी और फरवरी। और ये पोस्ट ग्रेजुएशन में जो भी engineering colleges all over India है उनमें पोस्ट ग्रेजुएशन करने के लिए ये एंट्रेंस एग्ज़ाम है। इसके अलावा कुछ हमारे PSUs हैं जैसे कि IOCL, HPCL, जो कि GATE के हिसाब से, GATE में आपके रिज़ल्ट के हिसाब से भर्ती करते हैं, रिक्रूटमेंट करते हैं। तो इन सब दो चीज़ों के लिए हम लोग <clears throat> GATE का एग्ज़ाम दे रहे हैं। ओके, फिर ये जो एग्ज़ाम है इसके लिए आपको या तो फाइनल ईयर स्टूडेंट होना है या फिर पास आउट। पास आउट आप कितने साल पहले के हैं, आपको बीटेक ख़त्म किए हुए कितना टाइम हो गया, इससे कोई फ़र्क नहीं है, इसका कोई कंसर्न नहीं है। तो या तो आप फाइनल ईयर स्टूडेंट यानी कि लास्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं, या फिर अगर आप पास आउट स्टूडेंट हैं तो आप GATE का एग्ज़ाम दे सकते हैं। बीटेक में आपके मिनिमम मार्क्स का कोई क्राइटेरिया इसमें नहीं है। आपकी मिनिमम, आपकी कितनी परसेंटेज थी या आपका कोई बैकलॉग भी इवन अगर है बीटेक में, तब भी आप GATE के एग्ज़ाम में अपीयर हो सकते हैं। ठीक है, इसमें कोई एज लिमिट नहीं है। इवन if अगर आप 30 साल के हैं, 40 साल के हैं, आप कभी भी GATE का एग्ज़ाम दे सकते हैं। हालांकि कुछ PSUs जो हैं, जो GATE के थ्रू रिक्रूट करते हैं, GATE के थ्रू भर्ती करते हैं, उनके अंदर कुछ एज की लिमिट रहती है। वो मैक्सिमम 30 साल या फिर मैक्सिमम 32 साल आपकी कैटेगरी के हिसाब से ही भर्ती करते हैं। लेकिन GATE के एग्ज़ाम देने के लिए, MTech के लिए एज की कोई भी लिमिट, उम्र की कोई सीमा नहीं है। प्लस इसमें अटेम्प्ट्स की कोई लिमिट नहीं है। अटेम्प्ट्स की कोई लिमिट मतलब आपने GATE एक बार दे दिया, दो बार दे दिया, 5 बार दे दिया, उस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप जितनी बार चाहें, हर साल चाहें तो हर साल GATE दे सकते हैं। ठीक है। फिर जो आप GATE एक बार दे देते हैं तो वो उसका स्कोर, उसके मार्क्स, उसकी रैंक आपकी 3 साल तक वैलिड रहती है। उस GATE के स्कोर के हिसाब से आप 3 साल तक किसी भी इंस्टीट्यूट में पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, MTech के लिए, MArch के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है। फिर अब हम देखने वाले हैं कि एग्ज़ाम की स्कीम क्या है, किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्या होते हैं। तो GATE जो है ये एक ऑनलाइन एग्ज़ाम है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है। यानी कि जब आप सेंटर पे जाएंगे तो वहाँ पर आपको कंप्यूटर सिस्टम्स दिए जाएंगे, हर पर्सन को एक सिस्टम अलॉट किया जाएगा जिस पे आपका एग्ज़ाम देना होगा। ठीक है। तो ये 3 घंटे का एग्ज़ाम होता है। टोटल मार्क्स इसमें 100 होते हैं, 100 नंबर का ये पेपर है 3 घंटे का, जो कि आपका ऑनलाइन कंडक्ट किया जाएगा। ऑनलाइन कंडक्ट मतलब आपका टाइमर जो है वो सिस्टम पे सेट होगा और 3 घंटे बाद ऑटोमेटिकली आपका एग्ज़ाम जो है, जो स्क्रीन है वो गायब हो जाएगी। <clears throat> तो इसमें सारे क्वेश्चंस आपके ऑनलाइन होंगे। इवन जो कैलकुलेटर हम लोग यूज़ करते हैं वो भी आपको अपने साथ ले जाना अलाउड नहीं होता है। इसमें एक वर्चुअल कैलकुलेटर रहता है। वर्चुअल कैलकुलेटर मतलब ऑन स्क्रीन कैलकुलेटर। ठीक है। तो इसमें एक रहता है वर्चुअल कैलकुलेटर। वर्चुअल कैलकुलेटर ये क्या होता है, एक ऑन स्क्रीन कैलकुलेटर रहता है। इसमें आपके जो साइंटिफिक कैलकुलेटर जो हम यूज़ करते हैं अपने कॉलेज में उतने फंक्शंस नहीं होते हैं। इसमें कुछ फंक्शंस होते हैं, बेसिक फंक्शंस होते हैं, लेकिन उस साइंटिफिक कैलकुलेटर से कम फंक्शंस इसमें रहते हैं। यही आपको यूज़ करना होता है और इसी को यूज़ करके आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। फिर GATE में कोई सेक्शनल कट ऑफ नहीं है। इसमें 2 सेक्शंस रहते हैं। एक जनरल एप्टीट्यूड का सेक्शन रहता है जिसमें वो आपसे इंग्लिश और एप्टीट्यूड के कुछ क्वेश्चंस पूछते हैं। जनरल एप्टीट्यूड का एक सेक्शन है जिसमें कि 10 क्वेश्चन इंग्लिश और एप्टीट्यूड के रहते हैं, जो कि सारे MCQ होते हैं। MCQ मतलब कि 4 ऑप्शंस रहेंगे सारे ही क्वेश्चंस में, जिनका केवल एक सही आंसर होगा। तो इस सेक्शन का वेटेज है 15 नंबर। 15 नंबर का ये सेक्शन है जिसमें कि 1 मार्क के और 2 मार्क के क्वेश्चंस रहेंगे। कुछ क्वेश्चंस 1 मार्क के होंगे, कुछ क्वेश्चन 2 मार्क्स के होंगे।
प्लस इस एग्ज़ाम में नेगेटिव मार्किंग है। जो भी वेटेज है किसी क्वेश्चन की, जितने भी नंबर का वो क्वेश्चन है उसके 33% नंबर आपके डिडक्ट होंगे अगर आप गलत जवाब देते हैं। यानी कि अगर एक मार्क का क्वेश्चन आप गलत करते हैं तो 1/3 मार्क आपका नेगेटिव होगा, आपके मार्क्स कटे जाएंगे। और अगर 2 नंबर का क्वेश्चन आप गलत कर देते हैं तो 2/3 मार्क्स आपको नेगेटिव दिए जाएंगे, यानी 2/3 मार्क्स आपके काट लिए जाएंगे। हालांकि numerical ability question कौन से हैं, जिनका आंसर 0 to 10 कोई एक नंबर ही होता है, ठीक है। आपको एक कीबोर्ड वो दे देंगे, एक न्यूमेरिकल पैड दे देंगे जिसमें 0 to 9 10 digit दी जाएंगी और जो भी आपका आंसर है वो आपको उन डिजिट्स को यूज़ करके बताना होगा, ठीक है। आंसर 0 है, 10 है, 100 है, 250 है, ये क्या है, खाली इसी टाइप का आंसर होगा, न्यूमेरिकल क्वेश्चंस होंगे, ठीक है, न्यूमेरिकल आंसर होगा। इसमें ऑप्शंस नहीं रहते हैं, खाली एक न्यूमेरिकल पैड रहता है और उसी से यूज़ करके आपको आंसर बताना होगा। तो न्यूमेरिकल एबिलिटी क्वेश्चंस में नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, इसमें आपका आंसर गलत हो भी जाएगा तो भी आपको नेगेटिव नंबर नहीं दिए जाएंगे। तो जो हमारा टेक्निकल सेक्शन है, technical plus engineering maths, engineering maths जो है ये हर ट्रेड के लिए, हर ब्रांच के लिए कॉमन सब्जेक्ट है, ये हर ब्रांच से पूछा जाता है। उसके अलावा हमारा जो टेक्निकल ट्रेड है, जो आपका स्पेशलाइजेशन है, चाहे वो electronics है, मैकेनिकल है, सिविल है, उससे आपके सारे मिलाकर 55 क्वेश्चंस रहेंगे, 55 क्वेश्चंस। और इस सेक्शन की वेटेज रहती है 85, इस सेक्शन की टोटल वेटेज 85 है। इस सेक्शन में आपको MCQ यानी कि 4 ऑप्शंस वाले क्वेश्चन जिनमें से एक सही होगा, और NAQ यानी कि न्यूमेरिकल टाइप के क्वेश्चंस मिलेंगे। इस सेक्शन में भी 1 मार्क और 2 मार्क दोनों के क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो इसमें सेक्शनल कट ऑफ नहीं है। सेक्शनल कट ऑफ मतलब ऐसा नहीं है कि आपको एप्टीट्यूड में मिनिमम इतने नंबर लाने ही हैं या फिर टेक्निकल में इतने नंबर लाने ही हैं। इस पेपर की टोटल कट ऑफ दी जाती है, यानी 100 में से मिनिमम 25 नंबर, 30 नंबर, जितना भी कट ऑफ है उतने नंबर आपके आने चाहिए, तभी आप GATE क्वालिफाइड माने जाएंगे। अगर आपके मिनिमम उतने नंबर भी नहीं आते हैं तो आपको GATE का रिजल्ट प्रोवाइड नहीं किया जाएगा या फिर आपका GATE क्वालिफाई नहीं होगा। और ये जो इंजीनियरिंग मैथ्स है जो हर ट्रेड के लिए कॉमन है, इसकी वेटेज है 15%, ठीक है, 15% वेटेज इसकी रहेगी MCQ में भी और NAQ में भी, राइट। तो ये है हमारे एग्ज़ाम की स्कीम, ये सब कुछ जो आपको जानना चाहिए। फिर उसके अलावा अब हम देखते हैं कि पिछले कुछ सालों में जिन बच्चों ने GATE को टॉप किया इन डिफरेंट ब्रांचेस, उनके कितने नंबर थे। ओके, मतलब कि मैक्सिमम कितने नंबर बच्चे ला रहे हैं पिछले 5 सालों में। तो हम लोग यहाँ देखते हैं electronics का, बाकी ब्रांचेस के लिए भी आप ट्रेंड देख सकते हैं, पर electronics का हम देखते हैं। तो 2011 से लेकर अगर आप 2016 तक देखें तो आप देख रहे हैं कि 2011 के बाद 2012 में जो हाईएस्ट नंबर थे वो काफ़ी गिरे, काफ़ी गिरे, लेकिन उसके बाद से ये नंबर कंसिस्टेंट है। ऑलमोस्ट 85 टू 90, 85 टू 90 टॉपर्स के नंबर हैं। तो देखिए जितनी भी रैंक आप अपने लिए जितनी भी देखो होता ये है कि और सब लोग आपको ये बता सकते हैं कि कैसे प्रिपेयर करें, लेकिन आप किस चीज़ के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, आपका गोल क्या है, ये आप डिसाइड करेंगे। आप फर्स्ट रैंक के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं कि खाली क्वालिफाई करने के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, उससे आपकी पूरी स्ट्रैटेजी चेंज हो जाती है। अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं टॉप करने के लिए, यानी कि आपका एम है कम से कम 85 से 90 नंबर लाना, तो फिर आपकी प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी, आपका डेडिकेशन, इनपुट सब कुछ बिल्कुल चेंज हो जाता है। और अगर आपका एम है खाली GATE क्वालिफाई करना है, किसी ज़रूरी काम के लिए बस GATE में हमें रैंक चाहिए, खाली क्वालिफाई करके दिखाना है, तब फिर आपका एम बिल्कुल, आपकी स्ट्रैटेजी, प्रिपरेशन, जितना आपको टाइम देने की ज़रूरत है वो बिल्कुल अलग हो जाता है। जैसे किसी किसी को अगर खाली अपनी किसी कंपनी में ऐसा दिखाना है कि GATE क्वालिफाइड है, ये है, कुछ ऐसा है, तो आपकी स्ट्रैटेजी अलग है। तो यहाँ पर हमने पहले लिया है टॉपर के नंबर, यानी कि अगर आप कोई अच्छी रैंक के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो मिनिमम आपको एम करना होगा 85 टू 90 के लिए। मिनिमम आप इतना एम करेंगे, थोड़ा सा 2-3% प्लस माइनस 2-3% का अगर एरर भी आता है, थोड़े नंबर कम या ज़्यादा भी आते हैं, तो आप टॉप 10 में तो आ ही सकते हैं। तो इसके हिसाब से आप देख सकते हैं कि आपका एम क्या है। एक बार अपना एम सेट कर लेते हैं तो प्रिपरेशन की स्ट्रैटेजी डिसाइड करना बहुत इजी हो जाता है। बाकी ब्रांचेस के लिए भी आप देख सकते हैं। कंप्यूटर साइंस के लिए अगर आप देखेंगे तो सेम टाइप का ट्रेंड है, लास्ट 2-3 साल से 80 टू 85 नंबर में आपको बहुत अच्छी रैंक मिल सकती है। ठीक है, अब हम देखते हैं कट ऑफ मार्क्स। तो 2017 के लिए जनरल का कट ऑफ था 25, कैटेगरी OBC में है 22.5 और SC ST PH के लिए है 16.6। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि कट ऑफ बहुत ही नॉमिनल नंबर है, बहुत ही नॉर्मल, बहुत ही कम नंबर है, बहुत ज़्यादा कट ऑफ GATE में नहीं जाता है। आप किसी भी ब्रांच का देखेंगे तो बहुत ज़्यादा कट ऑफ नहीं जाता है। केमिकल का थोड़ा सा ज़्यादा आप यहाँ देख सकते हैं, पर फिर भी 20 से 30 नंबर के बीच में कट ऑफ जाता है, बहुत ज़्यादा कट ऑफ है नहीं। ऐसे ही 2016 में भी देख सकते हैं, electronics का कट ऑफ 25 ही था, सेम कट ऑफ था जैसा 2017 में था।
तो कट ऑफ बहुत ज़्यादा नहीं जाता है। तो खाली GATE क्वालिफाई करने के लिए अगर आपको GATE देना है तो आप एप्टीट्यूड और इंग्लिश बहुत अच्छे से प्रिपेयर करके और अपने टेक्निकल सब्जेक्ट्स की थोड़ी थोड़ी नॉलेज भी लेके या फिर कुछ छोटे सब्जेक्ट्स, कुछ ईजी सब्जेक्ट्स को प्रिपेयर करके भी GATE क्वालिफाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आप एम कर रहे हैं किसी अच्छे PSU के लिए, किसी IIT के लिए या कोई बहुत अच्छी रैंक के लिए, तो आपको प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी थोड़ी बदलनी होगी। आपको ऑलमोस्ट सब कुछ कवर करना होगा, सिलेबस पूरा करना होगा, प्लस प्रैक्टिस खूब सारी करनी होगी। ठीक है, तो अब हम लोग देखते हैं कि सिलेबस क्या है ecce के लिए, क्या क्या सब्जेक्ट्स पूछे जा रहे हैं GATE में। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर पहला सब्जेक्ट जो हम देख रहे हैं वो है इंजीनियरिंग मैथ्स। इंजीनियरिंग मैथ्स जो है ये कॉमन सब्जेक्ट है, ये सारी ब्रांचेस के लिए कॉमन है। ये जो भी ब्रांच का कोई भी स्टूडेंट GATE में अपीयर होगा तो उसको इंजीनियरिंग मैथ्स के क्वेश्चंस मिलेंगे। ठीक है, तो इसका जो डिटेल्ड सिलेबस है वो आप IIT की साइट से जाके देख सकते हैं, जिसमें कि उन्होंने सारे टॉपिक्स और सब टॉपिक्स दिए हैं। यहाँ पर हम थोड़ा ब्रीफ में सिलेबस को डिस्कस करते हैं। प्लस यहाँ मैं आपको कुछ जो बुक्स हैं जो आप पढ़ सकते हैं, स्टैंडर्ड बुक्स, मैं ये रिकमेंड करूँगी कि जो यूनिवर्सिटी में आपके बुक्स बताई जा रही हैं उनको GATE की प्रिपरेशन के लिए फॉलो मत करें, क्योंकि यूनिवर्सिटी में मे बी थोड़ा डेविएशन अगर दो बुक्स में है तो मे बी आपकी यूनिवर्सिटी वाले उसको प्रायोरिटी दें। लेकिन जो GATE का सिलेबस है, जो GATE का पेपर है, वो सब IIT के प्रोफेसर्स बनाते हैं और वो स्टैंडर्ड बुक्स को ही फॉलो कराते हैं, पढ़ाते हैं, उन्हीं के अकॉर्डिंग पेपर सेट होगा। और अगर कोई भी कॉन्फ्लिक्ट होती है आंसर की में तो उन्हीं के अकॉर्डिंग सॉल्व होता है। अगर दो आंसर्स, कोई दो अलग बुक्स दो आंसर्स सजेस्ट कर रही हैं तो जो भी बुक स्टैंडर्ड होगी वो ही फॉलो की जाएगी। तो इसीलिए मैं भी आपको यही एडवाइस करूँगी कि अगर आप बुक्स से पढ़ रहे हैं, बुक्स को फॉलो कर रहे हैं, तो स्टैंडर्ड बुक्स को फॉलो करें, यूनिवर्सिटी बुक्स को फॉलो ना करें। ठीक है, तो एक एक करके सारे सब्जेक्ट्स देखते हैं। इंजीनियरिंग मैथ्स जो है ये फर्स्ट ईयर ऑफ बीटेक में, जब आपका बीटेक का पहला साल होगा तब आप लोगों ने पढ़ा होगा, वही इंजीनियरिंग मैथ्स के टॉपिक्स यहाँ पर हैं। तो आप देख सकते हैं इनको, बुक मैं आपको बता देती हूँ। इंजीनियरिंग मैथ्स के लिए आप देख सकते हैं कोई जो भी आपके पास प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, प्रीवियस क्वेश्चंस कि जो भी बुक है किसी अच्छी इंस्टीट्यूट की, किसी अच्छी पब्लिकेशन की, उसमें से आप देख सकते हैं इसके क्वेश्चंस। और इसके टॉपिक्स जो हैं वो डिटेल में आपको आईआईटी की वेबसाइट से मिल जाएंगे। उसके अलावा आपको मतलब इसको बहुत ज़्यादा डिटेल में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। तो जो भी क्वेश्चंस हैं उनके अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं कौन सा टॉपिक ज़्यादा पूछा जा रहा है और उसी को प्रिपेयर कर सकते हैं। इसकी वेटेज ऑलमोस्ट 15% रहती है, तो इसके अकॉर्डिंग इसको प्रिपेयर करें। वेटेज अच्छी खासी है और ये स्कोरिंग है क्योंकि इंजीनियरिंग मैथ्स में कोई भी बहुत मतलब अनसर्टेनिटी नहीं रहती है, कुछ बहुत ज़्यादा ऐसा अनप्रिडिक्टेबल नहीं है कि क्या पूछ लेगा क्या हो जाएगा। तो और क्वेश्चंस जो आते हैं वो आप सॉल्व कर सकते हैं, डेफिनेट आंसर निकाल सकते हैं। तो इसलिए मैं सजेस्ट करूँगी कि इंजीनियरिंग मैथ्स को अच्छे से प्रिपेयर करें। ये आपका जो है ऑलमोस्ट अगर आप ढंग से भी इसको पढ़ते हैं तो 20 डेज टू 1 मंथ लेगा, 20 डेज टू 1 मंथ। देखिए ऐसा है कि प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी जो है वो सब बच्चों के लिए सेम नहीं हो सकती है, क्योंकि किसके लिए कौन सा सब्जेक्ट वीक है, कौन सा सब्जेक्ट स्ट्रॉन्ग है। हम एक जनरल परसेप्शन बता सकते हैं कि ज़्यादातर बच्चों को ये सब्जेक्ट वीक लगता है, ये सब्जेक्ट टफ लगता है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि आपको भी वही सब्जेक्ट टफ लगे, जो सबको इजी लग रहा है आपको भी वही इजी लगे। तो इसलिए एक वन साइज़ फिट्स ऑल वाला केस नहीं है, सबके लिए सेम स्ट्रैटेजी नहीं हो सकती। तो यहाँ पर हम एक जनरल स्ट्रैटेजी डिस्कस कर रहे हैं जिसको आप अपने अकॉर्डिंग, अपनी कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग मॉडिफाई करके यूज़ कर सकते हैं। तो जैसे कई बच्चों को मैथ्स बहुत ईजी लगता है, बहुत इंटरेस्टिंग लगता है, लॉजिकल लगता है, तो उनको ये सब्जेक्ट कंप्लीट करने में एक हफ़्ता या 10 दिन भी लगता है, इतने में हो जाता है। किसी किसी को मैथ्स में थोड़ा सा टाइम लगता है, प्रैक्टिस ज़्यादा करना पड़ता है। तो यहाँ जो मैं बता रही हूँ ये मैक्सिमम टाइम है। प्लस एक सिंपल स्ट्रैटेजी जो आप फॉलो कर सकते हैं वो ये है कि सबसे पहले एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की बुक लीजिए, या फिर ऑनलाइन अवेलेबल है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। IIT Kharagpur की साइट पे आपको सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मिल जाएंगे ecE GATE के, वो डाउनलोड कीजिए और उन पेपर्स को देख के पहले एनालाइज कीजिए कि कौन सा सब्जेक्ट आपके लिए मुश्किल है, कितना आपको आता है, कौन सा सब्जेक्ट इजी है, किस सब्जेक्ट को देख के आपको लग रहा है कि ये मैं बीटेक में अच्छे से पढ़ चुका हूँ, इसमें मुझे बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। जनरली डिजिटल electronics है, कंट्रोल सिस्टम्स है, ये बच्चों को इजी सब्जेक्ट्स लगते हैं, नेटवर्क्स है।
इनको करने में टाइम नहीं लगता है। लेकिन कम्युनिकेशंस है, सिग्नल सिस्टम्स है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक्स है, ये सब्जेक्ट थोड़े से बच्चों को टफ लगते हैं, प्लस ये सब्जेक्ट थोड़े से लेंदी हैं, तो इन्हें कंप्लीट करने में 1 मंथ लग जाता है। तो मैं ये रिकमेंड करूँगी, मैं ये सजेस्ट करूँगी कि अगर आप प्रिपरेशन अभी शुरू कर रहे हैं तो शुरू में बड़े subject, lengthy subjects, tough subjects जो भी आपके लिए टफ हैं उनको ना उठाएं। उससे क्या होगा, आपका कॉन्फिडेंस थोड़ा लो रहेगा। उनको अगर आप अपनी प्रिपरेशन के थोड़ा बीच में उठाते हैं तो वो आपकी प्रिपरेशन को हार्म नहीं करेंगे, ठीक है। आपकी प्रिपरेशन आराम से हो सकेगी, आपका कॉन्फिडेंस लो नहीं होगा। देखिए, सबसे ज़्यादा ज़रूरी है आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस। अगर आपको अपने ऊपर कॉन्फिडेंस है तो आप कर सकते हैं, किसी और के कॉन्फिडेंस से हमें फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आपने प्रिपरेशन let start की है, अब 4 ही महीने बचे हैं, तो भी आप कॉन्फिडेंट है तो कर सकते हैं। ऐसा कोई फिक्स्ड टाइम नहीं है कि GATE को क्लियर करने के लिए 1 साल चाहिए ही चाहिए या 4 महीने तो चाहिए ही चाहिए, 3 महीने चाहिए ही चाहिए। आप अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखते हैं, आप क्लियर करना चाहते हैं, आपके पास एक परफेक्ट स्ट्रैटेजी है, तो टाइम कितना भी है आप क्लियर कर सकते हैं और बहुत अच्छे नंबर्स से क्लियर कर सकते हैं, राइट। तो सबसे पहले मैं सजेस्ट करूँगी कि एक बार आप एनालाइज़ करें पेपर्स को, अपने लिए डिसाइड करें कि कौन सा सब्जेक्ट आपके लिए टफ़ है, कौन सा सब्जेक्ट आपके लिए इजी है, आपको कितना आता है। उसके बाद आप अपनी प्रिपरेशन के लिए एक प्लान बनाएं। उस प्लान में आपको बस डेडलाइंस डिसाइड करनी है। डेडलाइंस का मतलब क्या है, आपको बस ये डिसाइड करना है कि मुझे एक सब्जेक्ट के लिए कितना टाइम देना है। सपोज़ डिजिटल सर्किट्स आप लेते हैं, आपको लगता है ये सब्जेक्ट इजी है, मैंने बीटेक में अच्छे से पढ़ा है और मुझे आता है, तो आप क्या कर सकते हैं, इस सब्जेक्ट को हम अलॉट कर रहे हैं suppose 10 to 15 days. 10 to 15 days का मतलब क्या है कि 10 से 15 दिनों में मुझे इस सब्जेक्ट के जो भी मेरे पास नोट्स हैं या जो भी वीडियो लेक्चर्स मैं रेफ़र कर रहा हूँ या फिर जहाँ से भी मैं बुक से पढ़ रहा हूँ वहाँ से मुझे इसको पढ़कर और मिनिमम 5 साल, अगर आपके पास थोड़ा ज़्यादा टाइम है तो प्रीवियस 15 साल के या 10 साल के, कम टाइम है तो 5 साल के, मिनिमम 5 साल के तो मुझे GATE के क्वेश्चंस करने ही हैं, जिससे मुझे पता चले कि मुझे कितना ये सब्जेक्ट क्लियर हुआ है, कितना मुझे क्वेश्चंस कर पा रहा हूँ। तो इतना टाइम आप अलॉट करेंगे, आप 10-15 दिन का टाइम इस सब्जेक्ट को देंगे और इसको कम्प्लीटली फिनिश करेंगे, ठीक है। तो आपको बस ये एनालाइज करने के बाद डेडलाइंस डिसाइड करनी है। कम्युनिकेशंस जैसे कि थोड़ा सा बड़ा सब्जेक्ट है, इसमें बच्चों को थोड़ा कन्फ्यूज़न होता है, रैंडम वेरिएबल्स में, रैंडम प्रोसेस में बच्चे थोड़ा अटक जाते हैं।
तो इसको मैं बोलूँगी आप 1 मंथ भी दे सकते हैं, 1 मंथ दे सकते हैं, ठीक है। इसको आप एनालॉग, या फिर आप ऐसा कर सकते हैं कि इसको 2 पार्ट्स में ब्रेक कर लें, एनालॉग कम्युनिकेशन और डिजिटल कम्युनिकेशन। और एनालॉग कम्युनिकेशन पहले लेकर 15 दिन में कंप्लीट करने के बाद बीच में कोई और सब्जेक्ट उठा लें और फिर डिजिटल कम्युनिकेशन ले लें, ठीक है। तो उस तरह से क्या होगा, आपको ऐसा नहीं लगेगा कि एक महीने से कम्युनिकेशन ही पढ़ रहे हैं और बोरिंग थोड़ा नहीं होता, थोड़ा मोनोटोनिसिटी जो होती है, जो एक जैसा रूटीन चलता रहता है, वो थोड़ा ब्रेक होता है। डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस आप करेंगे तो आपको बोरियत नहीं होगी। इस तरह से आप बड़े सब्जेक्ट्स को ले सकते हैं। सिग्नल्स एंड सिस्टम्स जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है electronics का। इसके एप्लीकेशंस आपको कम्युनिकेशंस में, नेटवर्क्स में, एनालॉग सर्किट्स में, इवन थोड़ी इंजीनियरिंग मैथ्स में भी, फोरियर ट्रांसफॉर्म वगैरह में बहुत यूज़फुल है। तो मैं ये बोलूँगी कि सिग्नल्स एंड सिस्टम को अपनी प्रिपरेशन के थोड़ा शुरुआत में रखें, क्योंकि इस पे काफ़ी सारे और सब्जेक्ट्स हमारे डिपेंड कर रहे हैं। सिग्नल्स एंड सिस्टम्स के लिए मैं आपको रेफ़र करूँगी, आप ये विल्स्की एंड हमीद नवाब एक बुक है, Wilski and Hamid Nawab are the authors of this book, ठीक है। इसका नाम आपको सिग्नल्स एंड सिस्टम के नाम से ही मिलेगा, ठीक है। ओपनहैम के नाम से आप अगर इसको मार्केट में सर्च करेंगे तो ये मे बी आपको मिल जाएगी ओपनहैम के नाम से। सिग्नल्स एंड सिस्टम की ये बुक है, इसको मैं रेफ़र करूँगी, इससे आप पढ़ सकते हैं। ऑल्दो मैं आपको ये सजेस्ट करूँगी कि सिग्नल्स एंड सिस्टम की थ्योरी पढ़ने से ज़्यादा जितने ज़्यादा आप क्वेश्चंस सॉल्व कर सकें, जितनी बुक्स से आप क्वेश्चंस बना सकें इसके, वो आपके लिए ज़्यादा यूज़फुल रहेगा। सिग्नल्स एंड सिस्टम में खुद भी बहुत ज़्यादा थ्योरी है नहीं, न्यूमेरिकल्स ही आपको ज़्यादा मिलेंगे, प्रॉब्लम्स ही मिलेंगी। तो जितनी भी अच्छे से अच्छी प्रॉब्लम्स आप बना सकें, देखिए अच्छी प्रॉब्लम्स बनाने का मतलब ये नहीं है कि वो सेम प्रॉब्लम्स आपको GATE में मिल सकती हैं, लेकिन उससे मतलब ये है कि आपका थिंकिंग प्रोसेस बढ़ता है, आपको समझ आता है कि कितनी डायमेंशंस में आप सोच सकते हैं। तो जब GATE में क्वेश्चन आता है, जब उसमें दो सब्जेक्ट्स की मिक्सिंग होती है, जब उसमें अच्छे अच्छे कंसेप्ट्स की मिक्सिंग होती है, तो आपका दिमाग उस डायरेक्शन में काम कर सकता है, क्योंकि आपने उसको पहले से ट्रेन किया है, उसको प्रैक्टिस कराया है उस तरह से काम करने के लिए, उस टाइप के क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए। तो सिग्नल्स एंड सिस्टम के लिए मैं सजेस्ट करूँगी आप 20 to 25 days लें।
अच्छे लेक्चर्स से इसको पढ़ें, अच्छे ऑनलाइन ट्यूटोरियल्स देखें, अच्छी बुक्स को रेफ़र करें एंड इसके जितने क्वेश्चंस हो सके उतने क्वेश्चंस सॉल्व करें, राइट। उसके अलावा एक और चीज़, एक और डाउट जो मैंने देखा है बच्चों को रहता है कि क्या हमें एक कोचिंग की ज़रूरत है ही है। देखिए ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ आप बहुत सारे GATE टॉपर्स के इंटरव्यूज़ दे सकते हैं जिन्होंने अपने फाइनल ईयर के साथ या इवन ड्रॉप करके भी विदाउट कोचिंग GATE क्लियर किया है एंड बहुत अच्छी रैंक के साथ क्लियर किया है। आज वो लोग बहुत अच्छे जगह पर प्लेस्ड हैं, बहुत जगह अच्छी जगह से IIT से MTech करा है उन्होंने। तो कोचिंग कोई नेसेसिटी नहीं है, बट जैसा मैंने पहले भी कहा है कि सब लोगों के लिए एक स्ट्रैटेजी सही नहीं है। तो अगर आपकी कन्वीनियंस पे है, अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं, अगर आप को लगता है कि मुझे एक शेड्यूल की ज़रूरत है, एक डिसिप्लिन की ज़रूरत है, उसके बिना मेरे से पढ़ाई नहीं होगी, तो डेफिनेटली आप कोचिंग ज्वाइन कर सकते हैं। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है, ये नेसेसिटी नहीं है। आप घर पे अकेले रहकर भी खुद से भी विद हेल्प ऑफ कुछ ऑनलाइन लेक्चर्स, कुछ वीडियो लेक्चर्स, कहीं से कुछ अगर आपको हेल्प चाहिए PDF से पढ़कर या फिर बुक्स रेफ़र करके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देख के अपनी स्ट्रैटेजी, अपना प्लान बनाकर, क्योंकि देखिए कोचिंग जाने से आपका एक तो थोड़ा टाइम वेस्ट होता है उस टाइम में, क्योंकि जो टीचर आपको पढ़ा रहा है वो आपके अकॉर्डिंग नहीं चलेगा। आपको कोई सब्जेक्ट अच्छे से आता भी है, लेकिन अगर उसका वो कोर्स जो है वो 50 आवर्स का है तो वो 50 आवर्स में ही कंप्लीट करेगा। ऐसा हो सकता है कि आपको वो कोर्स क्योंकि अच्छे से आता था, आप खुद पढ़ते तो वो 20 आवर्स में आप कंप्लीट कर सकते थे। तो वो जो 30 आवर्स आपने वेस्ट किए हैं अपने दिन के, प्लस फिर जो वहाँ पर बैठ के टाइम वेस्ट, तो वो सब आप बचा सकते हैं। हालांकि अगर आपका डिसिप्लिन नहीं बन पाता है घर पे अकेले तो आप कोचिंग ज़रूर ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, तो ऐसा कुछ नहीं है कि कोचिंग ज्वाइन करने के बाद ही GATE क्लियर होगा, और ऐसा भी नहीं है कि बिना करे ही क्लियर होगा, ऐसा कुछ नहीं है, आप पे डिपेंड करता है। फाइन। फिर उसके अलावा हम नेक्स्ट सब्जेक्ट जो देख रहे हैं, अच्छा ठीक है, डिजिटल सर्किट्स की एक बुक है मॉरिस मैनो। मॉरिस मैनो, तो डिजिटल सर्किट्स के लिए आप मॉरिस मैनो को रेफ़र कर सकते हैं। मॉरिस मैनो एक अच्छी बुक है और स्टैंडर्ड बुक है, इससे आपको होपफुली सब कुछ क्लियर हो जाएगा। कम्युनिकेशंस के लिए हम एक बुक रेफ़र करते हैं, BP लाठी।
बीपी लाठी। और अगर आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं तो मैं एक बुक रेफ़र करूँगी, कैनेडी। कैनेडी की आपको ऑनलाइन पीडीएफ भी मिल जाएगी जिसमें क्वेश्चंस रहते हैं। तो कैनेडी में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस अच्छे हैं और कई बार इसके क्वेश्चंस जो हैं वो डायरेक्टली ईएस के प्री में पूछे गए हैं। तो हालांकि बहुत अच्छा लेवल इन क्वेश्चंस का नहीं है, GATE में नहीं पूछे जाएंगे, लेकिन थ्योरी के रिवीजन के लिए कैनेडी के क्वेश्चंस आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट सब्जेक्ट जो हम देख रहे हैं वो है एनालॉग सर्किट्स। एनालॉग सर्किट्स भी बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, electronics का बहुत बेसिक सब्जेक्ट है, इम्पॉर्टेंट कोर सब्जेक्ट है। और एनालॉग सर्किट्स को पढ़ने के लिए आपको वही बहुत बहुत लंबा टाइम लग सकता है। एनालॉग सर्किट्स के लिए मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि इसको आप EDC electronic devices पढ़ने के बाद पढ़ें, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस का थोड़ा सा बेस, कुछ कंसेप्ट्स एनालॉग सर्किट्स में यूज़ होते हैं। तो एक बार आप इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस पढ़ लें, उसके बाद आप एनालॉग सर्किट्स को उठाएं। इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस पढ़ने के लिए आप एक बुक यूज़ कर सकते हैं, जैकब मिलमैन। मिलमैन्स एक स्टैंडर्ड बुक है, इजीली अवेलेबल है, मिलमैन ले सकते हैं। और इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस के लिए मैं सजेस्ट करूँगी आपको 20 to 30 days। 20 to 30 days में, क्योंकि ये सब्जेक्ट में बहुत ज़्यादा न्यूमेरिकल्स आपको नहीं मिलेंगे तो इसमें आपको थोड़ा मोनोटोनस लग सकता है। इस सब्जेक्ट में बहुत कुछ याद करने के लिए और बहुत कुछ समझने के लिए पार्ट है। तो मैं ये कहूँगी कि इस सब्जेक्ट को आप सबसे पहले ना स्टार्ट करें, मे बी दूसरा सब्जेक्ट आप इसको ले सकते हैं, या फिर कोई दो numerical subjects like signals and system और कंट्रोल सिस्टम्स के बीच में ईडीसी को उठा सकते हैं, क्योंकि सिग्नल सिस्टम और कंट्रोल सिस्टम दोनों ही बहुत ज़्यादा न्यूमेरिकल वाले सब्जेक्ट्स हैं। तो उनके साथ अगर ईडीसी को, उनके बीच में अगर ईडीसी को उठाते हैं तो मोनोटोनस फील नहीं होगा, बोरिंग फील नहीं होगा और ईडीसी को एफिशिएंटली कवर कर सकते हैं। ईडीसी के बाद आप एनालॉग सर्किट्स पढ़ सकते हैं। एनालॉग सर्किट्स बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, तो इसके लिए मुझे लगता है आपको चाहिए होंगे 30 to 40 days। 30 to 40 days अगर आप खुद पढ़ रहे हैं। एनालॉग सर्किट्स के लिए मैं सजेस्ट करूँगी आपको, एनालॉग सर्किट्स के लिए आप ये मिलमैन को भी रेफ़र कर सकते हैं। मिलमैन में भी एनालॉग सर्किट्स कंटिन्यूड है। उसके अलावा एक बुक है Streetman and Banerjee, Streetman and Banerjee, ये भी एक स्टैंडर्ड बुक है, अगर आप चाहें तो इस बुक को रेफ़र कर सकते हैं।
इस बुक से भी आपको मिल जाएगा। इसके अलावा एक बुक है इन दोनों ही सब्जेक्ट्स के लिए, Sedra and Smith. Sedra and Smith भी एक अच्छी बुक है। इसमें भी आपको कोई कंफ्यूजन अगर कहीं लगता है, कुछ डाउट्स में प्रॉब्लम है, तो सेड्रा एंड स्मिथ से आप देख सकते हैं। ऑल्दो मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि बुक से बहुत ज़्यादा पढ़ के नोट्स बनाने की कोशिश ना करें, क्योंकि ये बहुत टाइम टेकिंग प्रोसेस है। ऑलरेडी जो आपके पास नोट्स हैं या जो भी आप वीडियो लेक्चर्स रेफ़र कर रहे हैं उन्हें देखकर अपने नोट्स बनाएं। बुक्स अगर पढ़कर नोट्स बनाने की कोशिश करेंगे तो टाइम बहुत ज़्यादा लगेगा, टाइम वेस्ट होगा। तो बेटर है, क्योंकि ये बुक्स जो है ये GATE के लिए या ES को ओरिएंटेशन को ध्यान में रख के नहीं लिखी गई हैं, ये जस्ट टेक्स्ट बुक्स हैं। इनमें आपके काम की चीज़ मे बी 50% 60% हो, पर 40% जो है वो आपके काम का नहीं है। और बुक में आपको नहीं पता है कि कहाँ काम की चीज़ है कहाँ नहीं है। आप सब कुछ पढ़ेंगे, आपका टाइम वेस्ट होगा। तो मैं ये सजेस्ट करूँगी कि बुक्स आप लें, रखें अपने पास। कहीं अगर कुछ कन्फ्यूजन आता है, आप कोई क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, आपको लगता है इसका आंसर ये होना चाहिए लेकिन आंसर पब्लिकेशन ने कुछ और दिया है, तो ज़रूर आप बुक्स को रेफ़र कर सकते हैं। या आपने कोई वीडियो लेक्चर देखा है, आपको कोई कंसेप्ट समझ में नहीं आया या आपको वो गलत लग रहा है, तब आप बुक्स को ज़रूर देख सकते हैं। लेकिन बुक्स से पढ़ना मैं सजेस्ट नहीं करूँगी क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग है। हाँ, हालांकि कुछ बच्चों को बुक्स पढ़ना बहुत पसंद होता है, बुक्स जल्दी पढ़ पाते हैं, तो तब आप ये बुक्स को रेफ़र कर सकते हैं। नेटवर्क्स बहुत बेसिक सब्जेक्ट है ईसी के लिए, हालांकि ये electrical का सब्जेक्ट है, पर ईसी वालों को बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी इसमें नहीं आती है। एक्चुअली अगर आप नेटवर्क्स के जो बेसिक्स हैं ये बहुत अच्छे से पढ़ लेते हैं तो जो इसके बाद के टॉपिक्स हैं उनमें आपको बहुत ज़्यादा टाइम देना नहीं पड़ता है। तो इसके लिए I think 15 to 20 days काफ़ी रहेंगे। और इसके लिए मैं एक बुक सजेस्ट करूँगी आपको, हयात, विलियम ए हयात। इसके अलावा एक और बुक है चक्रवर्ती, आप चाहें तो उसको भी रेफ़र कर सकते हैं, वो भी अच्छी बुक है। ये फॉरेन राइटर है हयात, तो मे बी इसकी लैंग्वेज समझने में थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। इसके अलावा एक चक्रवर्ती है, उसको रेफ़र कर सकते हैं। कंट्रोल सिस्टम भी बहुत टफ सब्जेक्ट नहीं है, प्लस थोड़ा न्यूमेरिकल टाइप है, तो I think 10 to 15 days इसके लिए बहुत है। कंट्रोल सिस्टम में आपको ग्राफ्स, लूप्स और जो भी इसमें डायग्राम्स रहते हैं वो अच्छे से प्रैक्टिस करने चाहिए, क्योंकि ये एक GATE में बनाने के लिए तो नहीं आते, लेकिन वो इस टाइप के क्वेश्चंस ज़रूर पूछेंगे, जिसके लिए आपको वो बनाना अच्छे से आना चाहिए, तभी आप उनको आंसर कर सकते हैं। इसके लिए एक दो बुक है, एक तो है नागराथ, नागराथ को आप लोग रेफ़र कर सकते हैं। उसके अलावा एक मानके है, इसको आप रेफ़र कर सकते हैं। ये दो बुक्स मैं कंट्रोल सिस्टम्स के लिए आपको रिकमेंड करूँगी। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक्स थोड़ा सा कभी कभी बच्चों को टफ फील होता है, इसको प्रिपेयर करने में थोड़ा टाइम लग सकता है। ये सब्जेक्ट इतना बड़ा नहीं है, लेकिन हाँ ऐसा हो सकता है कि पहली बार में आपको समझ नहीं आए, फिर पढ़ना पड़े। तो मैं ये रिकमेंड करूँगी कि इसको आप अपनी प्रिपरेशन की थोड़ा शुरुआत में रखें, जिससे अगर आपको फर्स्ट टाइम में क्लियर नहीं होता है तो टुवर्ड्स the end आपके पास स्कोप हो इसको दोबारा उठाने के लिए। पर इसको प्रिपेयर करने के लिए आपको चाहिए 20 to 30 days, 20 to 30 days। और इसके लिए मैं रिकमेंड करूँगी आपको साडिकू। साडिकू बहुत ही बेसिक बुक है। इसको आप अगर आपको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक्स बिल्कुल भी समझ नहीं आता है तब आप साडिकू को पढ़ सकते हैं। अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर आपको कंसेप्ट्स क्लियर हो रहे हैं तो I will recommend हयात, ठीक है, हेत, ये WH हेत, इसको आप पढ़ सकते हैं। ये अच्छी बुक है, इसमें थोड़े क्वेश्चंस अच्छे लेवल के दिए हैं। अगर आपके पास टाइम है, अगर आपकी स्ट्रैटेजी ऐसी है कि आप अभी प्रिपेयर करना शुरू करते हैं, एक साल है, तो आप इन सारी बुक्स में से सॉल्व्ड एग्जाम्पल्स को पढ़ सकते हैं। कभी-कभी GATE के पेपर बनाते हुए वही सॉल्व्ड एग्जाम्पल्स आपको थोड़ा तोड़ मोड़ के दिख जाएंगे, क्योंकि ये स्टैंडर्ड बुक्स हैं, इन्हीं के सॉल्व्ड एग्जाम्पल्स आपको पेपर में मिल सकते हैं। अगर आपके पास टाइम बहुत ज़्यादा नहीं है तो मैं ये रिकमेंड नहीं करूँगी। तब मैं आपको यही कहूँगी कि आप इन सारे सब्जेक्ट्स के नोट्स खुद से बनाइए और उसके बाद जो है आप इनके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व कीजिए, अच्छी ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन कीजिए, क्योंकि उसमें हम लोग या और भी अगर आप कहीं की ज्वाइन कर रहे हैं टेस्ट सीरीज़ तो उसमें सेल्फ हम लोग रिसर्च करके इन सारी बुक्स से और जगहों से कंबाइन करके बहुत अच्छे से क्वेश्चंस नए फॉर्म करते हैं और जो बच्चों के लिए हेल्पफुल हो, जो पहले क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो पैटर्न देखते हुए, डिफ़िकल्टी लेवल देखते हुए टेस्ट सीरीज़ डिज़ाइन करते हैं। तो मैं ये ज़रूर रिकमेंड करूँगी कि कोई भी GATE से 2-3 महीने पहले जब भी आपको मौका मिल रहा है एक ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ ज़रूर ज्वाइन करें, क्योंकि उससे पहले एक तो आपकी कंटिन्यूटी बनती है, आप टेस्ट देते हैं तो रेगुलरिटी बनती है, प्रैक्टिस होती है, प्लस आपके लिए वो बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल हो सकती है। ठीक है, आप जितनी प्रैक्टिस करेंगे उतना ही अच्छा होगा।
फिर एक क्वेश्चन जो बच्चे पूछते हैं वो ये है कि कब शुरुआत करें, is it the right time, अभी शुरू करना सही रहेगा? तो जी हाँ, बिल्कुल सही रहेगा। आप जब भी शुरू करने का सोच रहे हैं अभी ही सबसे सही समय है। अगर 1 साल है तो बहुत अच्छी बात है, 6 महीने है तो और ज़्यादा अच्छी बात है, और 2 महीने हैं तो और भी अच्छी बात है। आप जब भी पढ़ाई शुरू करने के बारे में सोच रहे हैं वही सही समय है। आपको जब भी लगता है कि मुझे GATE के लिए प्रिपेयर करना है तभी शुरू करिए और जिस भी तरह से अपनी स्ट्रैटेजी फॉर्म कीजिए। इसी तरह देखिए, इसी स्ट्रैटेजी को जो हमने यहाँ डिस्कस की है उसी को माइंड में रखते हुए आप अपनी स्ट्रैटेजी बना सकते हैं। अगर आपका एम बहुत अच्छी रैंक का है तो मैं नहीं सजेस्ट करूँगी कि आप कोई भी सब्जेक्ट को छोड़ें या कम ध्यान दें या फिर उसके खाली कुछ क्वेश्चंस देखें, ऐसा सजेस्ट मैं नहीं करूँगी। इस सब के अलावा एक और सब्जेक्ट जो GATE में पूछा जाता है, वेटेज बहुत ज़्यादा नहीं देता है GATE, लेकिन एक और सब्जेक्ट माइक्रो प्रोसेसर जो पूछ रहा है। माइक्रो प्रोसेसर बहुत ही छोटा सब्जेक्ट है, इसे प्रिपेयर करने के लिए आपको 7 से 10 दिन लगने चाहिए। और इसके लिए एक बुक आप जो देख सकते हैं, इसके लिए कोई टेक्स्ट बुक प्रेफरेबली मैं नहीं बताऊंगी, मतलब इसको अगर आप टेक्स्ट बुक से ना पढ़ें तो ही अच्छा है, क्योंकि इसकी वेटेज जो है GATE में वो 1 या 2 नंबर रहती है। तो ऐसे सब्जेक्ट के लिए टाइम वेस्ट करना, टाइम किल करना, कोई टेक्स्ट बुक को रेफ़र करना ज़्यादा अच्छा नहीं है ऑप्शन। अगर आपको कोई कन्फ्यूजन होती है तो आप इंटरनेट पे या फिर कोई वीडियो लेक्चर्स देख के उसको सॉल्व कर सकते हैं। प्लस इसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देख लीजिए। माइक्रो प्रोसेसर में 8085, 8086 दो माइक्रो प्रोसेसर पूछता है। अगर आपके पास बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है तो 8086 को आप छोड़ सकते हैं, 8085 को प्रिपेयर कर सकते हैं। बाकी मैं ये रिकमेंड नहीं करूँगी कि आप कुछ भी टॉपिक्स छोड़ कर जाइए, कुछ करिए, लेकिन हाँ, अगर आपके पास टाइम बहुत ही कम है तो आप इस चार्ट से जज कर सकते हैं। ये इसमें हमने दिखाया है कि प्रीवियस कुछ सालों में किस सब्जेक्ट से कितना वेटेज के क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो आप देख सकते हैं कि कौन से सब्जेक्ट से ज़्यादा नंबर के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, लाइक सिग्नल्स एंड सिस्टम, जैसा मैंने कहा था ये बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। प्लस इसके क्वेश्चंस मिक्सिंग में और सब्जेक्ट्स के साथ पूछे जाते हैं, तो इसको आप नहीं छोड़े तो ज़्यादा अच्छा है। जनरल एप्टीट्यूड के ये जो 15 नंबर हैं ये फ्री के नंबर हैं, ठीक है। बहुत ही ईजी एप्टीट्यूड और इंग्लिश जो है GATE में पूछी जा रही है, तो ये एप्टीट्यूड को तो आप अच्छे से प्रिपेयर कर ही लें, क्योंकि ये 15 नंबर आपको पूरे भी मिल सकते हैं अगर आप थोड़ा सा केयरफुली अटेम्प्ट करें तो पूरे। माइक्रो प्रोसेसर का देखिए कंसिस्टेंटली बहुत ही कम नंबर्स का पूछा जा रहा है, तो अगर आप बहुत कम टाइम बचा है और आप प्रिपरेशन let start कर रहे हैं तो इसको आप मे बी छोड़ सकते हैं, माइक्रो प्रोसेसर को आप छोड़ सकते हैं। इंजीनियरिंग मैथ्स क्योंकि थोड़ा सा लॉजिकल रहता है, प्लस इससे ऑलमोस्ट 10 नंबर का पूछा ही पूछा जाता है, तो ये मैं रिकमेंड करूँगी कि आप ना छोड़ें। हालांकि अगर आपका टेक्निकल बहुत अच्छा है तो आप मैथ्स को थोड़ा से कुछ टॉपिक्स प्रिपेयर कर सकते हैं। फिर उसके अलावा हम देखते हैं यहाँ पे कि एनालॉग सर्किट्स का वेटेज ज़्यादा रहता है, नेटवर्क थ्योरी का वेटेज ज़्यादा रहता है। तो इन सब्जेक्ट्स को, ये जो कुछ कोर सब्जेक्ट्स हैं आपके electronics के, इनको आप अवॉइड करने, छोड़ना, आप ट्राई कीजिए कि इनको प्रिपेयर कर लें। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी बच्चों को थोड़ा टफ सब्जेक्ट लगता है, कभी कभी ये बच्चे प्रिपेयर नहीं कर पाते हैं। अगर आपको फर्स्ट टाइम पढ़ के ही ऐसा फील होता है तो फिर आप इसके खाली प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस प्रिपेयर कर सकते हैं, या जो कंसेप्ट्स आपको समझ आ रहे हैं उनको बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हैं। ठीक है, इस सब्जेक्ट को देखिए, छोड़िए किसी सब्जेक्ट को मत, क्योंकि एक एक सब्जेक्ट की वेटेज ऑलमोस्ट 9 या 10 नंबर के करीब है। अगर आप एक भी सब्जेक्ट को छोड़ देते हैं तो 10 नंबर पीछे आप वहीं हो जाते हैं। फिर उसके अलावा आपके पास हाथ में बचते ही 90 नंबर या 80 नंबर है, उसमें से फिर आपकी एफिशिएंसी पे डिपेंड करता है। तो इसलिए मैं सजेस्ट नहीं करूँगी कि कोई भी सब्जेक्ट आप छोड़िए, पर आपके पास टाइम अगर कम है, अगर आपकी एफिशिएंसी थोड़ी कम है, आप थोड़ा होपलेस फील कर रहे हैं, तो आप इस चार्ट के अकॉर्डिंगली डिसाइड कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग डिसाइड कर सकते हैं कि मुझे ये सब्जेक्ट टफ भी लगता है, ये ज़्यादा नंबर का पूछा भी नहीं जा रहा है, तो मैं इसको स्किप कर सकता हूँ या मे बी लेटर स्टेज के लिए रख सकता हूँ। तो अब आपको, अगर आप अभी स्टार्ट करना चाहते हैं तो सबसे अच्छा टाइम है कि अभी शुरू कीजिए। सबसे पहले वो सब्जेक्ट लीजिए जिसमें आपको कॉन्फिडेंस है, जो आपको लगता है कि ये मुझे आता है, आधा आता है मुझे। सबसे पहले उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस एनालाइज कीजिए, देखिए क्या क्या पूछा है पहले, उसके अकॉर्डिंग अपनी प्रिपरेशन शुरू कीजिए। कोई भी वीडियो लेक्चर, ऑनलाइन ट्यूटोरियल्स आप रेफ़र कर सकते हैं। अगर आप कोई कोचिंग ज्वाइन कर रहे हैं तो कोचिंग में क्लासेस आपके अकॉर्डिंग ना हो, मे बी वो सब्जेक्ट पहला सब्जेक्ट नहीं हो, तब आप कोचिंग के हिसाब से चलिए। अगर आप खुद से पढ़ रहे हैं तो उस सब्जेक्ट के नोट्स बनाइए। कभी भी कोई बाज़ार से ख़रीदे हुए नोट्स को में चेंजेस या करेक्शंस मत कीजिए। अपने हैंडमेड नोट्स होना सबसे ज़रूरी है प्रिपरेशन में। अगर आप अपने नोट्स खुद नहीं बना रहे हैं और उनको हफ्ते में एटलीस्ट 3 बार रिवाइज़ नहीं कर रहे हैं तो आप अपनी मेमोरी पे बहुत ज़्यादा रिलाई नहीं कर सकते हैं। मैं ये कहूँगी कि अगर आप कोई भी लेक्चर्स देख रहे हैं, किसी भी बुक से पढ़ रहे हैं, तो अपने हैंडमेड नोट्स ज़रूर बनाइए। कोशिश कीजिए उनको हर ऑल्टरनेट डे रिवाइज़ कीजिए एक हफ्ते तक, यानी कि आज नोट्स बनाए हैं तो आज एक बार पढ़िए, फिर परसों पढ़िए, फिर 2 दिन छोड़ के पढ़िए, फिर 15 दिन छोड़ के पढ़िए।
अगर आप इस तरह से अपने नोट्स रिवाइज़ करेंगे तो आप अपने सारे सब्जेक्ट्स के टच में रहेंगे। आपको ऐसा फील नहीं होगा कि तीसरे सब्जेक्ट पे पहुँचे तो पहला भूल गए, या फिर और आपको याद रहेंगी चीज़ें। आपको रिवीजन स्ट्रैटेजी बहुत ज़्यादा अच्छी बनाने की ज़रूरत बाद में नहीं पड़ेगी, आपका कॉन्फिडेंस बना रहेगा। फिर कई बच्चे ये पूछते हैं कि अगर हम अभी फाइनल ईयर में हैं, हमारे पास टाइम कम है, तो क्या हमें ड्रॉप करके ही तैयारी करनी चाहिए? देखिए, ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप फाइनल ईयर में भी हैं तो भी आपके पास पूरा कैलिबर है इवन GATE टॉप करने का। बस थोड़ा सा अपना शेड्यूल को प्लान कीजिए। आपको कॉलेज भी मैनेज करना है, उसके साथ साथ पढ़ाई भी मैनेज करनी है, तो थोड़ा शेड्यूल प्लान कीजिए, थोड़ा सा टाइम निकालिए और अपनी प्रिपरेशन आप शुरू कर सकते हैं। उसके अलावा एक सजेशन जो मैं आपको देना चाहूँगी वो ये है कि जब भी आप कोई सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं तो अपने हैंडमेड नोट्स के अलावा कुछ A4 sheets, कुछ ब्लैंक A4 sheets अपने पास रखिए और उनमें बहुत ही छोटे फॉन्ट में जो भी आपको अपने सब्जेक्ट के लिए इम्पॉर्टेंट फार्मूला लगते हैं, इम्पॉर्टेंट डायग्राम लगते हैं, इम्पॉर्टेंट कंसेप्ट लगते हैं, कुछ सेलेक्टेड कंसेप्ट, सब कुछ नहीं, सब कुछ तो नोट्स में है ही। उसके अलावा जो आपको लगता है कि ये बार बार क्वेश्चन पूछ रहा है इस टॉपिक से, इस फॉर्मूला पे बेस्ड बहुत सारे क्वेश्चंस मुझे मिल रहे हैं, तो उनको आप एक जगह अलग से नोट डाउन कीजिए। फिर जैसे आप क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर रहे हैं तो कोई ऐसी चीज़, कोई ऐसा फॉर्मूला जिसमें आप बार बार गलती कर रहे हैं, कोई ऐसा कंसेप्ट जिसमें बार बार मिस्टेक हो रही है, तो उसको आप उन नोट्स में लिखिए। ठीक है, वो नोट्स आपको हैंडी रखने हैं। ठीक है, आपने देखा होगा बाज़ार में बहुत सारी हैंडबुक्स अवेलेबल है। देखिए, हैंडबुक जिसने बनाई वो उसके लिए तो यूज़फुल है, क्योंकि उसने उसमें वो सब कुछ लिखा जो उसको टफ लग रहा था, जो उसको लगा मुझे याद रखना चाहिए, जो उसको फील हुआ कि ये मैं भूल रहा हूँ। लेकिन वो ज़रूरी नहीं है कि आप भी वही चीज़ें भूलेंगे, आप भी वही गलती करेंगे। तो इसलिए मैं ये सजेस्ट करूँगी कि अपनी हैंडबुक आप खुद बनाइए। कुछ A4 sheets लीजिए, उनको छोटे साइज़ में फ़ोल्ड कर लीजिए या फिर कट कर लीजिए और उनको स्टेपल करके अपनी हैंडबुक बनाइए। जब भी आप कोई सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं तो जो कंसेप्ट आप बार बार भूल रहे हैं, जब आप अपने नोट्स को 2-3 बार रिवाइज़ करेंगे एक हफ्ते में, तो आपको पता चलेगा कि क्या चीज़ है जो आपको बार बार पढ़ने पर भी ध्यान नहीं रह रही, वो उस हैंडबुक में लिखिए। जब आप क्वेश्चंस प्रैक्टिस करते हैं, अगर आप एक ही गलती बार बार करते हैं, वो उस हैंडबुक में लिखिए। इस तरह के कुछ डायग्राम, कुछ चीज़ें जो आपको लगता है कि ये मुझे याद रखनी है, ये मुझे याद नहीं रह रही है, वो आप उस हैंडबुक में रखिए।
और जब भी आप कहीं ट्रैवल कर रहे हैं या फिर कुछ आपका पढ़ने का मन नहीं भी है, टीवी देख रहे हैं, फ़ोन में कुछ कर रहे हैं, किसी से बात कर रहे हैं, उस हैंडबुक को हमेशा अपने साथ रखिए, उन चीज़ों को पढ़ते रहिए। तो इस तरह वो आपके दिमाग में फिट इन हो जाएंगी, आपको नहीं भी पता चलेगा तो सबकॉन्शियस मेमोरी में वो रहेंगी और जब आप कोई क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो होपफुली वो गलती दोबारा नहीं करेंगे। तो बाज़ार से हैंडबुक ख़रीदने की जगह बहुत बेटर होगा कि आप अपनी खुद की एक हैंडबुक बनाएं। प्लस अगर आप अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करने के साथ साथ ये हैंडबुक बनाना शुरू करते हैं तो एंड में आपके पास बहुत ही अच्छी और रिफाइंड कुछ ही फॉर्मूले बचेंगे जो आपको पता होगा कि मुझे बस ये ही देखने हैं पेपर से पहले। पेपर से पहले आप 8 कॉपीज़ देख नहीं सकते हैं, है ना। तो अगर आपके पास एक छोटी सी बुक होगी और जिसे पढ़ने के बाद आपको कॉन्फिडेंस आएगा तो आपका पेपर डेफिनेटली बहुत अच्छा जाएगा। प्लस एक चीज़ और मैं जो बोलना चाहूँगी वो ये है कि स्टडी प्लान जितना अच्छा बना रहे हैं उससे कई गुना अच्छा आपको रिवीजन प्लान बनाना चाहिए, क्योंकि आपने 1 साल, 2 साल, 6 महीने कितनी मेहनत की, कितने अच्छे से मेहनत की, कितने अच्छे से कंसेप्ट समझ लिए, ये मैटर नहीं करता है। मैटर ये करता है कि उस एक दिन आप क्या करते हैं, जिस दिन आपका एग्ज़ाम है उस दिन क्या होता है। तो अगर आप बहुत अच्छे से पढ़ रहे हैं, सारे सब्जेक्ट्स को आपने एक एक महीना दे दिया, एक एक महीने में सब प्रिपेयर कर लिया, लेकिन कोई अच्छा रिवीजन प्लान नहीं बनाया और सब कुछ भूल गए, उस दिन कुछ अच्छा नहीं कर पाए, तो आपके बहुत अच्छे से उन सब्जेक्ट्स को पढ़ने का कोई यूज़ नहीं है, वो वेस्ट है। तो इसीलिए अपना रिवीजन प्लान बहुत अच्छे से डिसाइड करिए, पहले से ही बहुत अच्छा रिवीजन प्लान बनाइए, जिसमें से कि एक प्लान जो मैं आपको बता सकती हूँ वो ये है कि पहला सब्जेक्ट जो आपने पढ़ा था पहले वो रिवाइज़ कीजिए, फिर सेकंड, थर्ड, फिर पहला लीजिए, फिर फोर्थ, फिर सेकंड, फिफ्थ, फिर थर्ड, सिक्स्थ, फिर फोर्थ, सेवेंथ, फिर फिफ्थ और फिर एट्थ। तो इस प्लान से क्या होगा, आपके सारे सब्जेक्ट्स जो हैं वो ऑलमोस्ट आपके टच में रहेंगे, सब सब्जेक्ट्स आप याद रख पाएंगे। या फिर इसके अलावा एक और चीज़ जो आप कर सकते हैं, एक बच्चे जो गलती करते हैं वो ये है कि 2-3 सब्जेक्ट एक साथ शुरू कर देते हैं। 2-3 सब्जेक्ट एक साथ शुरू करने का कभी भी कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि उसमें क्या होगा, आप एक भी सब्जेक्ट ढंग से नहीं पढ़ पाएंगे। तो मेरी रिकमेंडेशन ये रहेगी कि आप एक टाइम पे एक ही सब्जेक्ट पढ़िए, उसको अच्छे से पढ़िए, उसको पूरा कंप्लीट कीजिए, उसके बाद दूसरे टॉपिक पे जाइए। हाँ, ये आप कर सकते हैं कि आप जब कोई सब्जेक्ट की थ्योरी पढ़ रहे हैं, किसी सब्जेक्ट को पढ़ रहे हैं, उसके नोट्स बना रहे हैं, तो आप पहले वाले सब्जेक्ट की क्वेश्चंस कर सकते हैं, जिससे कि मोनोटोनिसिटी नहीं आए, बोरियत नहीं आए।
आप पढ़ कोई और सब्जेक्ट रहे हैं, शाम में 1 घंटा 2 घंटा आप पहले वाले टॉपिक के क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर रहे हैं। ये मिक्सिंग ठीक है, लेकिन 2-3 सब्जेक्ट्स या 2-3 टॉपिक्स एक साथ पढ़ने की कोशिश मत कीजिए। एक टाइम पे एक टॉपिक पढ़िए, उसको कंप्लीट कीजिए, उसके बाद दूसरा टॉपिक उठाइए, ठीक है। उसके अलावा फिर अब मैं यही कहूँगी कि अगर आप कोई अच्छी रैंक, कुछ अच्छा अचीव करना चाहते हैं तो अपने आप डिसिप्लिन लाइए, अपने आप अपना शेड्यूल बनाइए और उसको स्ट्रिक्टली फॉलो कीजिए, क्योंकि ये जो एग्ज़ाम है ये आपको कंपलसरी देना नहीं है, कोई आपको कहने नहीं वाला है पढ़ने के लिए। आपने अपना फ्यूचर डिसाइड किया है, ये कोर्स डिसाइड किया है, तो उसके लिए अपना 100% डेडिकेशन दीजिए, आपको अपना एम ज़रूर मिलेगा। इसके अलावा भी आपको हम लोगों ने कोशिश की है इसमें कि जितनी भी क्वेरीज़ हम लोग देखते हैं बच्चों की वो कवर हो जाए। ऑल्दो इसके अलावा भी अगर आपको कोई डाउट्स हैं, कोई क्वेरीज़ हैं, तो आप कमेंट्स में लिख सकते हैं। हम लोग कोशिश करेंगे एक और वीडियो बनाकर उन सबको कवर करने के लिए। So all the best for your GATE exam. और हम लोगों की कोशिश रहती है कि जितनी मदद आपकी हो सके उतनी करें। तो ओके, अगर और भी कुछ आप पूछना चाहते हैं या आप चाहते हैं कि हम किसी और चीज़ पे वीडियो बनाएं तो आप बता सकते हैं। Thank you.